Hello everyone, I hope you all are doing well. Welcome to PW UGC NET. NTA ने अपनी वेबसाइट पर कुछ मॉक टेस्ट को अपलोड किया है एंड उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं to get the real time feel of your examination. कैसे, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। सो स्टूडेंट, सबसे पहले ये मॉक टेस्ट आपको क्यों अटेम्प्ट करने हैं और कौन-कौन अटेम्प्ट कर सकता है। Any one of you can attempt. Free mock test है। अगर आप UGC NET JRF exam में अपीयर करने जा रहे हैं तो आपकी प्रिपरेशन में ये हेल्प करेंगे। Not only subject wise but also जो एग्जाम हॉल का आपका प्रॉब्लम आप फेस करते हो उन सारे प्रॉब्लम्स को आप कैसे डील करोगे, कैसे टेक्निकल प्रॉब्लम्स अगर आप फेस कर रहे हैं उसका एक ट्रायल आपको मिलेगा ये मॉक टेस्ट लगाने में। ये मॉक टेस्ट में टाइमर चल रहा होगा तो आपको पूरा एग्जामिनेशन में जैसे पेपर सॉल्व करना है वैसा ही फील आएगा। एंड सेकेंड, सब्जेक्ट स्पेसिफिक सब सब्जेक्ट्स का प्लस पेपर वन का भी मॉक टेस्ट एनटीए ने अवेलेबल कराया है। तो कैसे सॉल्व करेंगे उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, you have to just open the website of NTA. The website is N T A dot A C dot in. इस वेबसाइट पे आपको जाना है, सब्सिडियरी वेबसाइट है N T A dot A C dot in. इस वेबसाइट पे आप जाओगे तो you will find out one student portal. Student portal में आपको जाना है, you will get the option of mock test. I hope you can see it clearly. You can check out this option of mock test, जहां पे आपको अपना एग्जाम सेलेक्ट करना है। जो भी एग्जाम्स एनटीए कराता है उस एग्जाम के मॉक टेस्ट अवेलेबल है। हम UGC NET select करेंगे। पेपर सेलेक्ट करना है तो ये देखिए, ये इतने सारे पेपर्स की लिस्ट आ गई है आपके सामने। हम यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस का पेपर खोल के देखते हैं कि कैसे अटेम्प्ट करना है। आप जो भी सब्जेक्ट का पेपर चाहें आपको मिल जाएगा। History, political science, English, education, everything. June 2019 paper 2 करके यहाँ पे दिए हुए हैं papers. Let's find out the paper for political science and you have to just scroll it, keep scrolling it, आपको मिल जाएगा। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का भी है। This is political science paper 2 December 2019। Start mock test पे जाएंगे आप। This you will get log in demo, यानी कि आपकी स्क्रीन पे ऐसे लॉग इन डिटेल्स आएंगी when you will be appearing in the examination. Click log in to proceed, just simply log in पे क्लिक करना है आपको। उसके बाद आपके सामने ये पूरे इंस्ट्रक्शंस आएंगे जो कि आपके एग्जामिनेशन हॉल में भी आपके सामने आएंगे, तो एक बार इसको यहाँ पे आराम से पढ़ लीजिएगा इंस्ट्रक्शंस को। 120 मिनट्स का पेपर है, यानी कि 60 प्लस 60 दो घंटे का। दो घंटे मतलब पॉलिटिकल साइंस का दो घंटे और पेपर वन का मिलाकर के आपका टोटल तीन घंटे का पेपर आपके सामने आता है जब आप एग्जामिनेशन में अपीयर करने जाते हो। अगर आप पहली बार एग्जाम दे रहे हो तो मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर दूं, कि आपका जो तीन घंटे का पेपर होता है उसमें पेपर वन और पेपर टू का टाइम बाइफर्केट होके आपको नहीं मिलता है। It is just three hours, like one twenty plus sixty, one eighty minutes and डेढ़ सौ सवाल, one fifty questions, one eighty minutes. उसमें आप चाहो तो आधा घंटा पेपर वन को दो, आप चाहो तो डेढ़ घंटे पेपर वन को दो। ये स्विच आपको खुद ही करना है, वहाँ पे टाइमर चलता रहेगा और पूरे डेढ़ सौ सवाल आपको एक साथ मिल जाते हैं। आप चाहो तो पहले पेपर टू अटेम्प्ट कर सकते हो, आप चाहो तो पहले पेपर वन अटेम्प्ट कर सकते हो, और ये स्ट्रैटेजी थोड़ा सा पहले ही सोच के जाइएगा एग्जामिनेशन हॉल में। आपको ये सारे इंस्ट्रक्शंस पढ़ने हैं। इंस्ट्रक्शंस की थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जो क्वेश्चन अभी तक आपने विजिट नहीं किया है, पढ़ा नहीं है, खोला नहीं है, उसके सामने ग्रे आइकन आएगा। जो क्वेश्चन अभी तक आपने आंसर नहीं किया है ऑरेंज, जो आंसर कर दिया है ग्रीन, याद रखने की जरूरत नहीं है, वहां पे दिखेगा भी, लिखा हुआ भी होगा, don't worry. Now the question is, now the point is, कुछ क्वेश्चंस आप रिव्यू के लिए छोड़ देते हो। कुछ सवाल होते हैं जब हम पेपर सॉल्व कर रहे होते हैं तो हमें लगता है कि शायद इसका जवाब ये हो सकता है, मुझे और टाइम इसको सोचने पे देना है, तो हम उन क्वेश्चंस को मार्क फॉर रिव्यू करके छोड़ सकते हैं। उनके सामने आपको ऐसे पर्पल डॉट देखने को मिल जाएगा। मार्क फॉर रिव्यू अगर आपने आंसर नहीं किया है और रिव्यू के लिए रखा है। कुछ क्वेश्चंस आपने आंसर करके रिव्यू के लिए रखे हैं, मतलब ए बी सी डी में से एक ऑप्शन चुन के और रिव्यू के लिए रख दिया है, तो पर्पल में एक ग्रीन डॉट वहां पे आपको देखने को मिलेगा। Now let's say आपका टाइमर खत्म हो गया, ऑटोमेटिकली आपका पेपर सबमिट हो जाता है। जब आपका पेपर सबमिट हो जाएगा तो ये answered and marked for review आपके सबमिट हो जाते हैं। फाइनल आंसर की में इन्हें कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। Don't think कि अगर आपका ग्रीन आइकन नहीं है एंड पर्पल विद ग्रीन है, यानी कि आपने आंसर किया है बट आपने रिव्यू के लिए उसको रखा था कि बाद में टाइम मिलेगा तो आप रिव्यू करोगे, बट टाइम नहीं मिला तो वो सबमिट नहीं होंगे, ऐसा नहीं है, वो सबमिट हो जाते हैं। तो आप answered and mark for review करके भी रख सकते हो, बट I will suggest जो भी क्वेश्चन श्योर होते जा रहे हैं उनको आंसर करते जाइए, करते जाइए, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं एंड then question में नेविगेट कैसे करना है। आप क्वेश्चन का जब आंसर दोगे नीचे आंसर आएगा save and next, save and next पे क्लिक करोगे तब आप आगे बढ़ पाओगे अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। एग्जामिनेशन में ये छोटी-छोटी जो चीज़ें हैं ये आपका टाइम ले लेती हैं, इसलिए ये मॉक टेस्ट लगाइएगा सारे aspirants. Now what you have to do is simply ये पढ़ने के बाद you have to tick that you have read and understood these instructions and then you have to proceed. Proceed करेंगे, ये क्वेश्चन पेपर आपके सामने आ गया। इधर टाइमर चल रहा है, ठीक है, भले आपका प्रीवियस ईयर पेपर है that is okay. इधर टाइमर चल रहा है, ये टाइमर आगे बढ़ते जाएगा। यहाँ पे आपका नाम लिखा हुआ आएगा जब आप एग्जाम में होगे, UGC NET, आपके सब्जेक्ट का नाम और पेपर अटेम्प्ट कौन सा है, यानी कि अभी 2024 दिसंबर, एंड जो आपका टाइम बचा हुआ होगा वो भी यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा होगा। देखिए ये सब यहाँ पे लिखा हुआ है दैट मैंने अभी तक 99 क्वेश्चन विजिट नहीं किए हैं, एक आंसर नहीं किया है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है।
यहाँ पे ये सारे क्वेश्चंस आपके आगे बढ़ते जाएंगे। मैं आपको एक डेमो दे देती हूँ, जैसे कि theory of form and allegory of caves किससे रिलेटेड है? प्लेटो से रिलेटेड है। पॉलिटिकल साइंस वाले विद्यार्थियों को पता है। You will get the option save and next, right? So यहाँ पे आपका ये ग्रीन हो गया। अर्थशास्त्र इज नोन एज, अर्थशास्त्र को कैसे जाना जाता है? लेट्स से मैं इसको mark for review and next कर रही हूँ, सो ये पर्पल आ गया। वंदना शिवा कौन है? इको फेमिनिस्ट हैं। मैंने कहा वंदना शिवा इको फेमिनिस्ट हैं, बट मैं इनको save and mark for review कर रही हूँ, तो यहाँ पे पर्पल विद ग्रीन डॉट आ गया। फोर्थ मैंने आंसर नहीं किया, so it will be fourth मैंने आंसर नहीं किया, just a minute, yes, okay, तो अभी it is not working, save and next. अगर मैंने फोर्थ आंसर नहीं किया होता तो इट वुड बी कि, uh, वो रेड आ जाता, बट दैट्स ओके, आपने पढ़ लिया है और आंसर नहीं किया तो वो रेड हो जाएगा। Mark for review and next आप करोगे, सो, uh, आपके यहाँ पे उस हिसाब से आइकन्स चेंज होते जाएंगे, सो दैट आखिरी में कंफ्यूज नहीं होना है, सो दैट आखिरी में जब आप रिविजिट करेंगे इसको, मतलब कि आपके जितने ग्रीन होंगे वो डन है, फुल डस्टेड, और जो आपके पर्पल आइकन्स हैं वो आपको रिविजिट करने हैं। आपके पास ये टाइम के साथ साथ ये सारी डिटेल आपकी स्क्रीन पे रहती है, राइट। बहुत ही आसान और बहुत ही स्मूथ तरीका है, अच्छा तरीका है ऑनलाइन पेपर का। जिन्होंने ऑनलाइन अभी तक एग्जाम नहीं दिया है उनको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो जाएगा। एंड आपने अगर गलत रिस्पॉन्स को चूज किया है, this is not working right now, okay, N T A saying please choose an option, okay. So अगर आपने गलत ऑप्शन चूज किया है उसको आप क्लियर भी कर सकते हो। सपोज मुझे, अ, बी टिक करना है तो मैं इसको क्लियर भी कर सकती हूँ, like that you can move ahead, okay. And finally आपको सबमिट का ऑप्शन आता है यहाँ पे टेस्ट में और वहाँ पे एग्जामिनेशन में। जब आपका टाइम खत्म होगा तभी सबमिट कीजिएगा, तब तक पूरा अच्छे से पेपर को रिव्यू करते रहिएगा, राइट। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगा। आई होप आप सब मॉक टेस्ट लगाएंगे, मॉक टेस्ट को ज़रूर अपीयर कीजिएगा। एंड अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो do let us know in the comment box. Thank you so much.